परिसिमन में गरबडी करने का आरोप लगा सेकड़ो लोग ने किया धर्ना प्रदर्शन नवगठित नगर पंचायत पीप्रा में परिसिमन में गरबडी का आरोप लगा कर सेगडों लोगने आज सडक मार्च करते हुए प्रकंट कारेले पीप्रा परिसर में धर्ना प्रदर्शन किया है धरना में सामिल लोगों का कहना है कि परिसिमन में सिकायत के लिए उनसे आपती तोली गई लेकिन उस पर कोई विचार नहीं किया गया जिससे वाट नमबर 1, 2, 3 और 4 के लोगों को धारी कटिनाईयों का सामना करना पड़ रहा है कहा कि वोट के परिसिमन में गाउं की भोगोलिक स्तीती और आबादी को दरकिनार करते हुए राजनीती सी प्रेरित होकर लोगों को परिशान करने के लिए गलत तरीके से परिसिमन किया गया है कहां कि जिस तरह से परिसिमन किया गया है इसमें लोगों को काफी दूर वोट गिराने के लिए जाना पड़ेगा जबकि भागया निर्देशन के अनुसार परिसिमन कर एक गाउं जिसके आबादी पूरी भी है और उसकी भोगलिक स्तीती भी परिसिमन के लिहाज से इस गाउं के लोगों को जान बुच कर दूसरे गाउं में जोड दिया गया है स्तानिय लोगों ने कहा कि इस बात की सिकायत कहीं बार की गई कि वोट के परिसिमन में सुधार किया जाये लेकिन कहीं किसी ग्रामिनों के मांग को नहीं सुनी लिहाजा ठक हार कर लोगों ने अधर्णा देकर अपनी मांगों का ज्यापन अधिकारी को सौपने की बात कहीं सुपन से हमारे समवदाता M.D.N. जिरालम की रिपोर्ट लातार हो करके हम लोगों को रोट को दरना परा है और मैं प्रता मांगों का इत्रा नगर पंचाइट के वाट मतलब मक्रोई मोजा अलग रेवन्यू में विलेज मक्रोई है जिसमें चार वाट रस्ता वीड़ा है वाट नमर एक अनन्दी पटी अभी बरतमान में उसकी जन संख्या 1670 वो लोग दिखा रहे हैं लेकिन और उसका जैसे देशेगा भालगोलिक इसकी देशेगा उ जन संख्या 1340 वाट इसकी जो है दिखाने के लिए दिखला दिया है अभी से कर दिया गया है उसको करके मक्र मक्रोई का जो है कि अछली पाइग आज चारा हुआ है वाट फुलफी कर ले देग्ड़ा है यहीं लिक करके निरस्थिया है और जन संख्यां जो है जन संख्या भैरी करता है हम दावा करते हैं कि हम लोग के द्वारा प्रस्ता भी वाट इतना दिया है बना करके एक मतला ज तोटल फुल्फिल करते हैं, सभी माविने हैं, बता नहीं किस राजिनी से प्रेडित होकर के एह जो साफ हम लोगे साथ है साथ दुड़ाचार बैभार की हैं, जिसका कोई उपर नहीं हैं, हम लोग इसके अजेस्ट में कमिस्टर के पास के हैं, कमिस्टर साहब लिखते हैं, आज जो धर्ना दे रहे हैं, सित्या उदेश हैं, हम लोगे का वार जो है, उठे कर जा जाएं